अगर दोस्तों आप लोग भी एक वीडियो करेटर और आप लोग भी एक अच्छी सी वीडियो को सूट करना चाहते हैं अच्छी से केमरे से और आप लोग की पसंद भी है सोनी का केमरा तो आप लोग को ये वीडियो जरूर देखना चाहिए क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आप लोग को बताएंगे Top 5 पे से Best Sony के Camera के बारे में जो कि आप लोग को Best Performance के साथ देखने को मिल जाते हैं तो चलिए बिना किसी देरी की वीडियो स्टाट करते हैं Best Sony Camera के बारे में जो कि आप लोग फोटोग्राफिक है या फिर अपनी वीडियो करेटर के रूप में इस्तमाल कर सकते हैं दोस्तों माई लिस्ट में पांचमें निमर का Camera था है Sony A7 Mark IV दोस्तों है Sony का सबसे बजट और सबसे फेवरेट कैमरा होने वाला है जिसके अंदर आप लोगो Full Frame Camera देखने को मिलता है जिसके Lenses की बात करें तो इसके अंदर आप लोगो 33 Megapixel का Lens देखने को मिल जाता है और इसके Build Quality भी आप लोगो काफी ज़दा अची लगीगी या दोस्तों एक TSL Quality वाला Camera होने वाला है जिसके मदर से दोस्तों आप लोग 4K तकी वीडियो को सूट कर सकते हैं अपनी रिकोडिंग के अधर जो कि आप लोगो 60 APS के उपर होगी बाकि दोस्तों इसके अंदर आप लोगो Eye Auto Focus देखने को मिल जाता है बाकि इसके अंदर आप लोगो Digital Zoom का Option भी देखने को मिल जाता है और अगर दोस्तों आप लोगो के वीडियो करेटर हो या Beginner हो तो आपके लिए यह सबसे Best Camera होने वाला है बाकि इसके अंदर आप लोगो Foldable Display भी देखने को मिल जाएगी जो की Fully Touch होने वाली है बाकि दोस्तों यह है आप लोगो की वीडियो करेटर के लिए बिल्कुल Best Camera होने वाला है Sony की तरफ से बाकि पराइस की बात करें तो आप लोगो Amazon के वीपर 2,12,000 रपे के अंदर देखने को मिल जाएगा पराइस की वीडियो को सूट कर सकते हैं इसके अंदर आप लोगो ओटो फोकस का सिस्टम भी देखने को मिल जाता है जो कि आप लोग की फोटो को काफी ज़्यादा अचा बना देगा बाकि इसके अंदर आप लोगो Foldable Display देखने को मिल जाती है और यहें केमरा दोस्तों आप लोगो with Mic देखने को मिलता है जिसे कि आप लोगी Voice भी काफी ज़्यादा केलियर हो जाती है इसके अंदर आप लोगो सिरफ 300 ग्राम का Weight देखने को मिल जाता है तो यह काफी ज़्यादा Lightweight वाला केमरा भी हो जाएगा परकि दोस्तों बात करें तो यह आप लोगो की टेवल वीडियो को सूट करने के लिए बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है मतलब कि अगर आप लोग एक Cinematic या फोटोग्राफी के लिए केमरे की तलास कर रहे है तो यह आप लोग के लिए बिल्कुल परफेक्ट होने वाला है बाकि बात करें प्राइज की तो यह आप लोगो Amazon के उपर 50,000 पे के अंदर देखने को मिल जाएगा अब दोस्तों मैं लिस्ट में तीसे नमर का केमरा आता है Sony A7R Mark V दोस्तों यह Sony का सबसे बजटेबल और सबसे बेस्ट केमरा होने वाला है जो कि इसकी प्राइज भी काफी जादा होगी इसके अंदर दोस्तों आप लोगो फुल फ्रेम सेंसर देखने को मिल जाता है जो कि आप लोगी फोटो को काफी ज़्यादा के लिर्वान धान देगा और इसके अंदर आप लोगो 61 मेगा पिसल का केमरा लेंस देखने को मिल जाता है और यह दोस्तों एक मेरलेस केमरा होने वाला है बाकि इसकी मदल से दोस्तों आप लोग 4K फुल फ्रेम की वीडियो को रिकोर्ड कर सकते है तो आप लोग समझ सकते हैं आप लोग की वीडियो की किलेटी कितनी ज़्यादा हो जाती है बाकि दोस्तो अगर आप लोग एक फोटोग्राफर और आप लोग बेस्ट केमरा डूंड रहे सोनी का तो यह बिल्कुल बेक्ट वो होने वाला है फोटोग्राफिक के मामले में बाकि इसकी बिल्ड क्वालिटी भी आप लोग को काफ़ी ज़्यादा अची लगेगी बाकि मेरी मायने तो दोस्तो यह एक फोटोग्राफर के लिए बिल्कुल बेस्ट कामरा होने वाला है और इसकी आप लोग को जो एमेजोन पर प्राइस देखने को मिलेगी वह दोलाग सोसट रजार पर देखने को मिलती है यहां दोस्तो एक mirrorless camera lens होने वाला है जो कि आप लोग को 4K तकी फुल वीडियो को record करने का option देता है वो भी फुल फ्रेम के साथ इसके अंदर आप लोग को autofocus का system भी देखने को मिल जाता है और बात करें तो इसके अंदर आप लोग को 2.7 का optical zoom का option भी देखने को मिल रहा है बाकि यह smart camera दोस्तो आप लोग की वीडियो करेटर के लिए बिल्कुल best होने वाला है इसके अंदर आप लोग को 8.6 mm का zoom lens देखने को मिल जाता है जो कि आप लोग की photographic के अंदर काफी ज़्यादा मदद कर देगा इसके अंदर आप लोग को 24 megapixel का camera lens देखने को मिल जाता है और इस camera की बात करें तो यह एक full frame camera होने वाला है जिसकी मदस्ति आप लोग 4K तक की वीडियो को सूट कर सकते है वो भी काफी ज़्यादा high quality के अंदर यां दोस्तो आप लोग को फिलिप screen के साथ देखने को मिलता है मतलब कि आप लोग को इसके अंदर जो display देखने को मिलती है अपने किसी भी device के अंदर अपनी फोटोग्राफों को या फिर वीडियो को सेंड करने के लिए बाकि इसकी price की बात करें तो आप लोग को Amazon के उपर 1,23,000 पे के अंदर देखने को मिल जाता है तो ये camera आप लोग के लिए बिल्कुल perfect होने वाला है बाकि दोस्तों अगर आप लोग भी ऐसी और भी information वीडियो देखना चाहते है तो अब तक आप लोग ने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर दीजे और जाने से पहले वीडियो को like कर दीजे बाकि दोस्तों आप लोगों से मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर